सॉरी मैं टेक चैनल तो नहीं हूँ, उतना हाई लेवल एडिटिंग नहीं कर पाऊंगा, बट इतना आपको बता सकता हूं कि जो रिकमेंडेशंस मैं आपको आज देने वाला हूं for the best trading laptops, ये आपको कहीं और नहीं मिलेंगे। बढ़िया से बढ़िया टेक चैनल से बेटर आपको मैं सजेस्ट करने वाला हूं the best laptop that you can find for trading, business and gaming for every price range. So keep watching. What's up guys, मैं हूं सिद्धांत, आप देख रहे हैं Trading with Sidhant. तो बिना किसी देरी के चलिए ये बात कर लेते हैं कि कौन से टाइप के लैपटॉप्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है, हमारे लिए क्या फैक्टर्स जरूरी हैं एक लैपटॉप को देखने की तरफ। वीडियो के अंत तक बने रहिए, मैं आपको एक बोनस भी देने वाला हूं जो कि हर लैपटॉप को एक क्लास ऊपर लेके चला जाएगा। Let's keep watching. सबसे पहली बात, ट्रेडिंग के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए ब्राउजर, यानी गूगल क्रोम, जहां पे आप अपना ब्रोकर अकाउंट खोलते हो या फिर उसी में काम करते हो। और गूगल क्रोम सबसे ज्यादा रैम यूज करता है, सो हम मिनिमम आठ जीबी रैम यूज करने वाले हैं। हर एक लैपटॉप में आठ जीबी और उससे बढ़ते बढ़ते रेंजेस में आपको रैम्स में दिखता रहेगा with price range increases. Second चीज, हम S S D for sure देख रहे हैं। अब हार्ड डिस्क दो तरह की होती है, इसमें हम जो यूज कर रहे हैं will be using something called S S D. ये आपके हार्ड डिस्क से काफी ज्यादा तेज होती हैं, सो हम सारे वेरिएंट्स में एस एस डी तो डेफिनेटली देखेंगे। तीसरी चीज आ जाती है प्रोसेसर। अब जैसे जैसे हम प्राइस बढ़ाते जाएंगे will be going for better processors. अब प्रोसेसर को कैसे देखना होता है ये मैं आपको समझा देता हूं। सबसे पहले प्रोसेसर्स की दो कंपनीज हैं, AMD और इंटेल। दोनों काफी कंपिटिटिव हैं, दोनों काफी अच्छे हैं, तो इसमें आपको डरने की कोई बात नहीं है। प्रोसेसर में इंटेल में I three, I five, I seven, I nine इस तरह से होते हैं। राइजन में Ryzen three, Ryzen five, Ryzen seven, Ryzen nine इस तरह से होते हैं। इसको देखने का सिंपल तरीका है, you just look at the model number. For example Ryzen हो तो five three double zero, seven seven double zero इस तरह से उनके नाम रहते हैं। और अगर आप इंटेल में देखोगे तो उनके नाम one one two two zero, one two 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 zero, तो ये जो भी नंबर रहता है इसके शुरू वाला पार्ट उसका जनरेशन होता है, and that is what you have to look at. यानी कि अगर आप इंटेल ले रहे हो तो उसके सामने की जो पांच डिजिट की नंबर है उस, उसके फर्स्ट टू डिजिट्स पे आप ध्यान देंगे तो आपका काम बन जाएगा। या तो वो इलेवन होगा या ट्वेल्व होगा या थर्टीन होगा, that is a generation. Same thing with Ryzen, five से शुरू हो रहा है तो फिफ्थ जेन, फोर से शुरू हो रहा है फोर्थ जेन। इस वीडियो के लिए उस पर ध्यान नहीं देना, थोड़ी सी बेसिक्स आपको समझा देता हूं ताकि आपको समझ तो आ जाए कि भाई जो आप ले रहे हो सेफ है। नेक्स्ट हम स्क्रीन पे ध्यान देंगे। We'll be looking at a minimum of thirteen inches, यानी अगर मैकबुक हम जा रहे हैं तो मिनिमम थर्टीन इंच की स्क्रीन देखेंगे और उससे ग्रो होती रहेगी स्क्रीन।
ट्रेडिंग के लिए स्क्रीन क्वालिटी इज काफी इंपॉर्टेंट, तो हम लोग धीरे धीरे with price increase screen quality को भी इंप्रूव करते जाएंगे। हर प्राइस रेंज के साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि लैपटॉप कौन सा अच्छा है और उसमें क्या-क्या इंप्रूवमेंट्स हो रहे हैं जिसके लिए आप एडिशनल प्राइस दे रहे हो। आगे जाके आपके पर्पस भी एक्सपैंड हो सकते हैं, यानी आप गेमिंग, बिजनेस और ट्रैवल पर्पस इस हिसाब से अपने लैपटॉप्स को चूज कर सकते हो। तो सबसे पहले फॉर ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज हमारे पास है Acer one fourteen Ryzen three three two five zero U. That's a mouthful man. ये लोग के पास कोई नाम रखने वाला ढंग का बंदा नहीं है क्या? Acer Ramesh, such a simple name, what is this? 14 Ryzen 3, simple नाम रखो ना यार। हर एक लैपटॉप का नाम आपको कुछ इसी तरह मिलेगा, इसलिए लिंक्स आपको नीचे दे दे रहा हूं, उससे आप सीधा उठा सकते हो। Now in this you will be getting a two fifty six G B S S D, eight gigs of RAM जो कि आप आगे जाके बढ़ा सकते हो, 14 इंच की स्क्रीन आपको मिल जाएगी। इसमें प्रॉब्लम्स ये है कि इसमें आपको माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस इनबिल्ट नहीं मिलेगा और प्रोसेसर थोड़ा सा इसका वीक है, तो बेसिक यूजेज के लिए काफी ठीक है ये। अगर आप कुछ ना कुछ तरीका जानते हो तो मैं जानता हूँ ऑफिस कहीं ना कहीं से निकाल ही लोगे। चलिए जानते हैं हम नेक्स्ट कौन सा लैपटॉप है और इसमें हम क्या-क्या अपग्रेड्स कर रहे हैं। सबसे पहले हम इसमें एसएसडी को पाँच सौ बारह जीबी पे ले आएंगे, that will be the standard, और दूसरा स्क्रीन साइज को हम 15.6 इंच कर दे रहे हैं, यानी स्क्रीन थोड़ी सी बड़ी हो गई। और ये एक फुल एचडी लैपटॉप है विथ एंटी ग्लेयर टेक्नोलॉजी। इसका नाम है HP fifteen S Ryzen three five three double zero U. U यानी कि सबसे कम ये पावर यूज करता है, इसमें आप ज्यादा काम नहीं कर सकते, ज्यादा हैवी ड्यूटी टास्क नहीं कर सकते हो, but for regular browsing, M S Office का काम बहुत अच्छे से आप कर सकते हो, कॉलेज का बेसिक काम बहुत अच्छे से आप कर सकते हो। So go for this laptop अगर आपको एक इंप्रूव्ड स्क्रीन चाहिए, अगर आपका बजट लगभग थर्टी फोर थाउजेंड के आसपास है, this is going to be an excellent laptop for you. Next at a budget of forty one thousand, ऐसे मैं आपको दो लैपटॉप बताऊंगा, forty thousand, forty one thousand, forty two thousand, इस रेंज में दो लैपटॉप आपको बताता हूं। एक लैपटॉप जो है एक्सीलेंट स्क्रीन OLED डिस्प्ले के साथ, this is one of the highest quality of screens that you can find on a laptop. इसके ऊपर सीधा AMOLED ही आता है जो कि फोन में लगता है, but this is more than enough. This is Asus VivoBook K fifteen O L E D. अब ये है I three one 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 five G four. आपको मैंने शुरू में बताया, शुरू के दो, दो डिजिट आप देख लोगे, one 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 five three four यानी कि वन वन, ये है eleventh generation I three processor. Processor थोड़ा सा ढीला है इसका, मतलब compare to the previous one ये बहुत बेटर है, लेकिन हम जो आगे देखने वाले हैं उससे थोड़ा सा पुराना जनरेशन का है, बिकॉज अभी थर्टीन जेन भी आ चुका है। बाकी सब कुछ सेम फीचर्स है, मैं बस जो आपको एक्सपैंड कर रहे हैं, जिस चीज में इंप्रूवमेंट्स हो रही है वो आपको बस बता रहा हूं। The only thing is older generation है, but you getting a brilliant screen with this full H D स्क्रीन मिल जाएगी विथ OLED डिस्प्ले। थोड़ा सा एडिशनल आप तीन हज़ार और लगा दोगे, you will get not an OLED display, मतलब अगर आपको एकदम अल्टीमेट शार्पनेस से मतलब नहीं है, बट आपको थोड़ा सा लाइट वेट लैपटॉप चाहिए विद कंप्लीट स्विवल स्क्रीन और एक बेटर प्रोसेसर, तो आपको ASUS VivoBook का ही 15, रेगुलर 15 I three one two two zero P. अब P प्रोसेसर्स जो होते हैं थोड़े से बेटर होते हैं कंपेयर टू G, राइट। इसमें आपको थोड़ा ज़्यादा फंक्शनैलिटी मिल जाती है, आप थोड़ा ज़्यादा मल्टीटास्किंग इसमें कर सकते हो। तो अगर आपके लिए display is not a problem, you want more aesthetics, ASUS VivoBook का रेगुलर 15 आपके लिए बेटर रहेगा। लिंक्स अगेन आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। अब हम चलते हैं थोड़े से हैवी सेगमेंट पे, यानी अगर आपके पास पचास हजार के आसपास है, then you should be going for HP Victus gaming laptop, जिसमें AMD Ryzen 5 5600H आ जाता है। H is even better, very strong processor, और ये आपको फिफ्थ जेन Ryzen में मिल रहा है। सेम आपको पाँच सौ बारह G B S S D, RAM आठ जी बी का आपको मिल जाएगा। और एक अमेजिंग चीज है इसमें 144 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का डिस्प्ले आपको मिल जाता है। अब रिफ्रेश रेट क्या होता है, हर एक पिक्सल कितने ज्यादा जल्दी स्क्रीन पे रिफ्रेश हो रहा है। तो गेमिंग में अगर आपको गेमिंग में इंटरेस्ट है, this is a laptop you can go for, because इसमें आप गेमिंग भी कर सकते हो और हाई क्वालिटी गेमिंग कर सकते हो, basic video editing, photo editing, ये सारे भी काम आप कर सकते हो। Now not an OLED display, मतलब डिस्प्ले एकदम कतई कातिल नहीं है, but it's a really good display, मतलब फुल एच डी तो है ही, मिनिमम हम फुल एच डी तो देख ही रहे हैं। Along with that you are getting a really good grown up processor with it. हाँ, थोड़ा सा भारी जरूर रहने वाला है, तो अगर आपको गेमिंग भी करना है, काम भी करना है, बजट में चाहिए, HP Victus gaming laptop Ryzen 5 5600H बहुत बढ़िया है। भाई ये नाम बोल बोल के पगला जाऊंगा मैं एक दिन, इतना बड़ा बड़ा नाम क्यों देते हैं। नेक्स्ट, यदि आपको डिजाइन से बहुत ज्यादा प्यार है तो don't look further away than the Apple MacBook M1। M1 पुराना है। नाउ इसमें प्रॉब्लम्स पहले बता देता हूं। This is only Apple ecosystem, इसमें आप कुछ भी मॉडिफिकेशंस नहीं कर सकते हो। जैसे हम पहले के लैपटॉप्स में additional RAM, additional SSD add कर सकते हैं, इसमें कुछ चेंजेस नहीं कर सकते हैं। स्क्रीन थोड़ी सी छोटी रहेगी, 13.3 inch, this will cost you 70,000 rupees. आठ जीबी का रैम रहेगा, लेकिन इसके बेनिफिट्स आपको आप बता देता हूं। This is going to be extremely light weight, very portable. Gaming आप नहीं कर सकते हो, लेकिन आपको एक पोर्टेबल लैपटॉप चाहिए जिसकी battery backup is insanely good, बहुत ही बेहतरीन आपको बैटरी बैकअप मिल जाती है, बिकॉज M1 चिप जो है ये इंटेल और राइजन के चिप से काफी ज्यादा एडवांस्ड है बैटरी कंजर्वेशन में भी। So if that is a concern, आपको एक स्मूथ लैपटॉप चाहिए, इसमें आप और भी काम कर सकते हो, इसमें आप editing, video editing, photo editing दोनों काफी अच्छे से कर सकते हो। द ओनली थिंग इज, अगर एप्पल इकोसिस्टम।
आपको जमेगा या फिर आप शिफ्ट करने का देख रहे हो, then this is a brilliant product to start with. Now इसमें आठ जीबी का जो रैम है उसे आप डरिए मत, बिकॉज एप्पल का रैम यूजेज ज़्यादा एफिशिएंट है। ओनली थिंग इज साइज इसमें आपको टू फिफ्टी सिक्स जीबी ही मिलेगा अमेजॉन से। अगर आपको कस्टम चाहिए आपको एप्पल की वेबसाइट से ही जाके बनाना पड़ेगा। नेक्स्ट हम अब आ जा रहे हैं थोड़े और स्ट्रॉन्ग गेमिंग लैपटॉप में, यानी कि हम जा रहे हैं Acer Nitro i five one three four two zero H की तरफ। I five one three four two zero यानी थर्टींथ जेन लैपटॉप है ये, सेवेंटी फोर थाउजेंड का आपको पड़ेगा और इनबिल्ट पाँच सौ बारह जीबी तक का आपको एसएसडी मिल जाता है। और पहली बार हमने रैम अपग्रेड किया है एट अ सिक्सटीन जीबी रैम, जो कि है थर्टी टू जीबी तक एक्सपेंडेबल। अगेन आपको 15.6 इंच की स्क्रीन मिल जाएगी और 144 हर्ट्ज भी मिल रहा है। And the biggest bump here is the graphic card. आपको एक आरटीएक्स का 4050 ग्राफिक कार्ड मिल जाता है। ना ध्यान रखिए, ट्रेडिंग के लिए सारे ही लैपटॉप बढ़िया हैं, इसमें एडिशनल यूजेज आप क्या कर सकते हो वो मैं आपको बता रहा हूं। The editing will be much smoother, rendering या फिर थ्री डी का आपको काम करना है, गेमिंग करना है, this is gonna be a brilliant laptop. Drawbacks इसके, जैसे ही आप ग्राफिक कार्ड ऐड कर देते हो किसी लैपटॉप में, उस लैपटॉप की बैटरी बैकअप थोड़ी सी परेशान हो जाती है। सो आपको बैटरी बैकअप कुछ बहुत खास नहीं मिलने वाला है, but if you are only going to use it, हमेशा चार्ज रहेगा, देन दिस इज ब्रिलियंट। और साथ ही साथ आप इसके एक फैन ऐड कर दोगे तो और बढ़िया हो जाएगा। नाउ हैविंग सेड दैट, ये Acer Nitro का आपको 74,000 में मिलेगा। अब हम सबसे बड़ा बम्प लेने वाले हैं जो बहुत ज्यादा पैसे जिसके पास है, आप एक लाख पांच हजार रुपए के बजट में one T B S S D और साथ ही साथ one forty four hertz and quad H D display, यानी कि ज्यादा ज्यादा पिक्सल्स आपको इसमें मिलेंगे। जितना ज्यादा एच डी डिस्प्ले होते जाता है, quad H D, ultra H D, four K, two K displays आपने सुने होंगे। इसका मतलब बहुत सिंपल है, जो पिक्सल का साइज होता है ना, जो स्क्रीन पे आपको स्क्वायर्स दिखती हैं, आप एकदम जूम इन करके देखोगे छोटे-छोटे स्क्वायर होंगे। ये जितने छोटे स्क्वायर्स होते हैं उतना ज्यादा आपको क्लियर डिस्प्ले मिलता है। सो इन दिस स्क्रीन आपको एकदम छोटे स्क्वायर्स मिल रहे हैं। This is why it is called quad H D. जितना ज्यादा स्क्रीन का रेजोल्यूशन उतना ज्यादा आपको ब्यूटीफुल डिस्प्ले मिलेगा, very sharp, very polished display. साथ ही साथ आपको ज्यादा पोर्ट्स भी मिल जाते हैं और इन पोर्ट्स के साथ साथ आपको एक थर्टी सिक्सटी ग्राफिक कार्ड मिल जाता है। अब मुझे नहीं पता एनवीडिया ने ऐसा क्यों किया, but a thirty sixty graphic card is better than a forty fifty graphic card. यानी कि थर्ड डिजिट अगर बड़ा है तो एक कार्ड भी बेटर है। तो ये मैं नहीं समझ पाता। और next thing, you get a 165 hertz refresh rate with such a beautiful display.
And not just that, this has one of the highest brightness we have seen across all the laptops. 500 nits की ब्राइटनेस आपको मिल रही है, यानी एकदम सनी लोकेशंस पे भी आपको बहुत ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी और गेम्स अगर आप खेल रहे हो तो सारे कॉर्नर्स आपको क्लियरली दिख जाएंगे। एंड ऑफ कोर्स चार्ट तो बहुत सुंदर आपको इसमें दिखने ही वाला है। Multi processor, all the things that you want you have in this laptop. It's a brilliant laptop for 1 lakh. Now next हम आ जाते हैं, अगर gaming is not a priority, some business work is your priority, light weight laptop आपको चाहिए, ट्रैवल के लिए चाहिए, but you still want the best of class, you can go for ASUS VivoBook S fifteen Evo i nine thirteen nine hundred H. अब ईवो जो लैपटॉप्स होते हैं इनका अपना ही एक अलग क्लास है। Intel Evo certified is almost close to Apple के एम सीरीज चिप्स। मैंने आपको बताया था एम सीरीज के जो चिप्स हैं बहुत ज़्यादा एफिशिएंट है। इंटेल ईवो ने भी सेम लेवल ऑफ एफिशिएंसी को ऑलमोस्ट अचीव कर ही लिया है, यानी आपको बहुत बढ़िया इसमें बैटरी एफिशिएंसी मिल जाएगी। और ये कैसे मिल रही है, इसमें कोई डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड्स आपको नहीं मिलेंगे। Yes, you can do basic editing, you can do basic video editing as well, but if gaming editing is your priority then this is not the laptop. ये लैपटॉप आपको एकदम सुंदर लैपटॉप चाहिए, nice to carry, light weight laptop, 15 inch की स्क्रीन में लाइट वेट लैपटॉप अगर आपको चाहिए, this is a brilliant one to go for. It has an OLED display, यानी one of the best displays that you can have, और 120 हर्ट्ज का आपको इसमें रिफ्रेश रेट मिल जाता है। And not just that, this has a DDR5 RAM. This is the highest quality of RAM you can get. इसके पहले जितने भी लैपटॉप्स हम देख रहे हैं that has a DDR4 RAM. The difference between DDR4 and DDR5 is a lot. मतलब बहुत ज़्यादा स्पीड का डिफरेंस आपको मिल जाएगा, यानी आप मल्टीपल टैब्स, मल्टीपल चार्ट्स खोल के रख रहे हो। जैसा मैंने आपको बताया, Chrome is very RAM hungry, RAM बहुत खाता है, तो मल्टीपल टैब्स अगर आप ओपन करके रख रहे हो, this laptop is going to use it like smooth butter. MacBook में भी लैग हो सकता है और भी लैपटॉप्स में आपको लैग हो सकता है। ASUS VivoBook S15 में आपको लैग एक्सपीरियंस करने की नौबत तो बिल्कुल ही नहीं आएगी। Now like I shared in the beginning of this video, ये है कुछ बोनस टूल्स जो कि आप अपने लैपटॉप के साथ ऐड कर सकते हो, जो कि आपकी ट्रेडिंग को और ज्यादा बेटर लगा देगा। सबसे पहला है ये एक्सपैंडेबल स्क्रीन। नाउ काफी लैपटॉप्स में मैंने मेंशन किया था कि पोर्ट्स की प्रॉब्लम है। ये लैप, ये जो स्क्रीन मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं, ये हर एक लैपटॉप के साथ लगभग कंपैटिबल है। जिसमें पोर्ट्स नहीं है, आप एक एडिशनल पोर्ट ऐड कर सकते हो, जो कि मैकबुक्स में प्रॉब्लम आती है, but this is compatible with all kinds of screen. आपको इसका प्राइस लगभग 12,490 मिलेगा इसके खुद के स्टैंड के साथ, जो डिसेंट है। आप हर जगह इसको कैरी भी कर सकते हो। It is fairly portable, full H D screen आपको इसमें मिल जाती है। And last but not the least, एक एडिशनल एक्सटर्नल एसएसडी आप कैरी कर सकते हो कि काफ़ी लैपटॉप्स में आपको सिर्फ टू फिफ्टी सिक्स जीबी का स्पेस या फिर पाँच सौ बारह जीबी का स्पेस मिल रहा है और वो एक्सपेंडेबल भी नहीं है। उस केस में आप ये क्रूशियल का सिंपल सा पाँच सौ जीबी का एसएसडी यूज़ कर सकते हो, जो कि काफ़ी तेज़ भी चलेगा और आपके स्टोरेज नेसेसिटीज़ के लिए बहुत बढ़िया है और काफ़ी ज़्यादा इकोनॉमिकल भी है। मैं जानता हूं कि आपको बाकी टेक चैनल की तरह यहाँ पे बहुत सारा एंटरटेनमेंट नहीं मिला होगा, लेकिन जो सजेशंस आपको मिली हैं आपके बिजनेस, पर्सनल और खासकर ट्रेडिंग यूज के लिए होपफुली बहुत अच्छी होगी। So let me know in the comments आपको वीडियो पसंद आई कि नहीं, कोई लैपटॉप आप लेने वाले हो कि नहीं, और वीडियो पसंद आई हो तो don't forget to smash that like button. जो पुराना लैपटॉप है उसी से फेंक के मारो उस लाइक बटन पे। सही में मत मार देना भाई, मेरे को तुम्हारे मम्मी पापा आके मार देंगे। <laughs> Anyway, thank you so much for watching guys, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।